Welcome back friends, this is current affairs funda. जैसा कि बहुत लोगों के ईमेल्स आए हैं कि उनको इनइक्वालिटी के केस में प्रॉब्लम आ रही है, कुछ क्वेश्चंस भी उन्होंने भेजे हैं, कुछ कंसेप्ट मैंने भी बनाए हैं, तो ये सारे के सारे रिसर्च के ऊपर एनालिसिस है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आइदर और केस में हम बात करेंगे डाउट सॉल्विंग सेशन की, DSS। तो देखो DSS में मैं क्या बात करूंगा, केवल केवल मैं आपको आइदर और केस से रिलेटेड जो आपके डाउट्स हैं वो यहाँ पर आपके क्लियर करूंगा, और साथ में जो केसेस में आइदर और बनता है वहां पर लोग नाइदर नॉर लगाकर आते हैं, या फिर जहां पर नाइदर नॉर बनता है वहां पर आइदर और लगाते हैं। तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर आज बात करने वाले हैं। ओके, तो इसको डिटेल में हम एनालिसिस यहाँ पर करेंगे, और साथ में जिन लोगों ने अभी तक हमारी इनइक्वालिटीज की वीडियो नहीं देखी है वो हमारी 5 से 7 वीडियो जो है उनको देख लें, ताकि उनके बेसिक फंडा और उनकी प्रैक्टिस भी बन जाए। ओके, पहली बार आप इस चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों कर लें और इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके आप अपने डाउट्स पूछें और साथ में अपने सारे दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। देखो सबसे पहले फंडा क्या होता है, अभी मैं आपको इनइक्वालिटी में जो आइदर और केस से रिलेटेड जितना भी फंडा होता है वो सारा यहाँ पर डिस्कस करूंगा। देखो दो तरह से आपको समझने की जरूरत है। पहले तो मैं आपको तीन चीजें बताऊंगा। आइदर और के लिए मैंने आपसे कहा था कि हमारे जो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट है, ओके, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ S and P, subject and predicate, ये हमारे सेम होने चाहिए। दूसरी चीज, दोनों के दोनों कंक्लूजन जो है वो हमारे अनफॉलो होने चाहिए, ओके, अनफॉलो होने चाहिए। तीसरी कंडीशन हमारी ये कहती है कि उनके बीच में तीन सिंबल होने चाहिए, एक ग्रेटर का, एक हमारा लेसर का, एक इक्वल का। ओके, अब अगर ये तीन कंडीशन अगर हमारी सेटिस्फाइड होंगी तब हम वहां पर आइदर और लगाएंगे। अब बात ये आ गई कि कुछ लोगों ने कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी देखे जहां पर दो रिलेशन एक साथ दिए गए हैं, ठीक है, जैसे कि एक पहले कंक्लूजन में ग्रेटर इक्वल दे दिया है, दूसरे कंक्लूजन में लेसर इक्वल दे दिया है। तो इस केस में क्या हम आइदर और लगाएंगे या नहीं लगाएंगे, फिर यहां पर रिजल्ट क्या आएगा, तो इसके ऊपर हम विशेष तौर पर बात करेंगे। तो देखो सबसे पहले हमें कुछ चीजें बारीकी से समझनी होंगी जो आइदर और को बनाती हैं। दो तरह से मैं चीजें आपको बताऊंगा। एक बनता है डायरेक्ट रिलेशन बन जाता है, डायरेक्ट रिलेशन बनता है स्टेटमेंट में, स्टेटमेंट के अंदर एक डायरेक्ट रिलेशन बन जाता है, और उसके बाद में जो आपको कंक्लूजन्स दिए होते हैं 1 और 2, वो आपके दोनों इंडिविजुअली रॉन्ग हो जाते हैं। लेकिन अगर मैं दोनों को मिला दूं, कंबाइंड फॉर्मेट में दोनों को मिलाने पर जो आपका स्टेटमेंट से कंक्लूज स्टेटमेंट से रिलेशन बनता है वो हमारा वेरीफाइड हो जाता है, तब वहां पर हम आइदर और लगा देते हैं। एक ये केस होता है। एक केस क्या होता है कि आपका स्टेटमेंट से कोई रिलेशन नहीं निकलता है, स्टेटमेंट में अपोजिट सिंबल्स यूज होते हैं, वहां पर रिलेशन नहीं निकलता है, तो इस वजह से हमारे जो दोनों कंक्लूजन है वो पहले और कंक्लूजन दूसरे दोनों गलत हो जाते हैं।
तब उसके बाद में हम सिंबल चेक करते हैं क्या ग्रेटर, लेसर और इक्वल, ये तीन सिंबल आएंगे। अगर ये तीनों आएंगे तब वहां पर आपका आइदर और लग जाएगा। तो हम हर एक की बारीकियों से यहाँ पर चर्चा करेंगे। पहले क्वेश्चन की ओर दोस्तों यहाँ पर मूव करते हैं। जैसा कि ये क्वेश्चन हमें ईमेल के माध्यम से भेजा गया है, तो मैं यहाँ पर इसको लिखना चाहूँगा कि एक स्टेटमेंट दिया है P is greater than और equals to Q, Q is greater than और equals to R, R is greater than और equals to M, M is greater than S, S is less than T is equals to N. ये कंप्लीट हमें स्टेटमेंट लिखा है और यहाँ पर हमारा कंक्लूजन वन और कंक्लूजन टू, दो कंक्लूजन लिखे हैं। पहले कंक्लूजन में कहा गया है कि P is greater than और इक्वल्स टू S, दूसरे में कहा गया है P is less than और इक्वल्स टू S। दो कंक्लूजन हमारे यहाँ पर है। अब देखो P से लेकर आप S तक आओ तो आपको यहाँ पर ग्रेटर इक्वल मिलता है, फिर ग्रेटर इक्वल, फिर ग्रेटर इक्वल, यहाँ पर ग्रेटर मिल गया, तो ग्रेटर की हाईएस्ट प्रायोरिटी होती है, तो हमारा कंप्लीट रिजल्ट क्या आएगा, ग्रेटर आएगा यहाँ पर। लेकिन यहाँ पर क्या दिया है, P is greater than और इक्वल्स टू S, तो इस वजह से ये गलत हुआ। दूसरा देखो, दूसरा भी आपका गलत हो जाएगा। तो स्टेटमेंट से रिजल्ट आपका क्या आ रहा है, P is greater than S आ रहा है, लेकिन इन दोनों कंक्लूजन में हमारा वो रिजल्ट नहीं है। फाइन। अब यहाँ पर बहुत ध्यान देने की आपको जरूरत है कि जब दोनों इंडिविजुअली फॉल्स हो जाते हैं, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट सेम होते हैं और वहां पर हमारे तीन सिंबल मिलते हैं, ग्रेटर, लेसर और इक्वल, तो वहां पर हम आइदर और लगा देते हैं। लेकिन यहां पर आपको क्या मिलता है, P is greater than और इक्वल्स टू S, और दूसरा हमें क्या मिलता है, P is less than और इक्वल्स टू S। तो देखो इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो क्या आएगा, P is equals to S, और इसको सॉल्व करता हूं तो ये क्या आएगा, P is greater than S। In the same way अगर मैं यहां पर P lesser than S को सॉल्व करता हूं तो P less than equal to को खोलूंगा तो लेस देन S आएगा और P is equals to S आएगा। अब देखना, मैं आपको यहां पर एक बिल्कुल हार्ड एंड फास्ट फंडा बताना चाहूंगा कि आप आइदर और की कंडीशन केवल केवल एक केस में लगाएंगे, वो अगर इनसे मिलता उलता है तब कैसा। अगर आपको कभी भी ऐसे सिंबल साथ में मिल जाते हैं तो ये भी तीन सिंबल हमारे पूरे हो रहे हैं, यहां पर आप आइदर और मत लगाना। अगर आपको ग्रेटर के साथ में लेसर देन और इक्वल मिल जाता है तो यहाँ पर आप आइदर और लगा देना, या फिर आपको ग्रेटर के साथ में इक्वल का साइन हो और यहाँ पर लेसर लगा हो तो यहाँ पर आप आइदर और लगा देना, क्योंकि अगर मैं इस चीज को खोलूंगा तो केवल मुझे तीन इंडिविजुअल रिलेशन मिलेंगे। यहां से आपको ग्रेटर मिलेगा और इक्वल मिल जाएगा, यहां से आपको लेसर मिल जाएगा। लेकिन अगर मैं इस वाले रिलेशन को ओपन करता हूं तो यहां से मुझे दो बार इक्वल इक्वल मिल जाता है। इसको लॉजिकली मैं आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा कि ये चीज गलत कैसे हो रही है। ओके, अब देखो ध्यान देने की यहाँ पर जरूरत है। आपको पता होगा कि आइदर और का बेसिकली मतलब क्या होता है। आइदर और का मतलब होता है कि या तो ये वाला कंक्लूजन ठीक होगा या फिर दूसरा वाला ठीक होगा। ओके, यही तो होता है ना। अगर हम कहते हैं आइदर वन और आइदर टू, आइदर वन और टू लिखते हैं तो या तो ये होगा या तो ये होगा, इन दोनों में से कोई एक कंक्लूजन ठीक होगा। अगर पहला कंक्लूजन गलत हो रहा है तो दूसरा ठीक होगा, और अगर दूसरा ठीक हो रहा है तो पहला वाला गलत हो जाएगा। फाइन, यही तो फंडा निकलेगा। अब देखो बहुत ध्यान से देखना, मैंने यहाँ पर P is greater than और इक्वल टू S को ओपन कर दिया। ये क्या आया, P is equal to S और P is greater than S। P is less than और इक्वल टू S को मैंने ओपन किया तो क्या आया, P is less than S और P equal to S। ठीक है, अब यहाँ पर आपने कह दिया कि इस सर मुझे इक्वल का साइन भी मिल गया और यहाँ से मुझे ग्रेटर मिल गया और यहाँ से मुझे लेसर मिल गया, लेकिन इक्वल मुझे दो बार लिया है तो मैं केवल उसको एक बार नोट डाउन करके मैं यहाँ पर आइदर और लगाना चाहूंगा इस क्वेश्चन में। तो मैं आपको यही कहूंगा कि आप यहाँ पर आइदर और नहीं लगाएंगे, ये आपका लॉजिकली फॉलो नहीं होगा। क्यों, उसका रीजन देखिए। अगर मैंने इसको गलत कर दिया कि ये मेरा गलत हो गया, ओके, तो अगर ये आपका गलत हो गया तो आपका क्या ये वाला ठीक होगा, यही तो होगा ना। अब देखो इसको मैंने गलत कर दिया, इसको ठीक कर दिया, तो जब मैंने इसको ठीक कर दिया तो यहां पर अगर मैं कहता हूं P is less than S और P is equal to S, ये हमारा ठीक हो जाएगा। लेकिन आप यहां पर देखना कि P equal to S को तो आप यहां पर कंबाइंड फॉर्मेट में गलत ऑलरेडी बता चुके हैं। जब हम यहां पर इस चीज को गलत बता चुके हैं तो क्या यहां पर P equal to S को सही बताने का हमारा कोई इस चीज का कोई वजूद होगा? नहीं। ठीक है, इस वजह से यहां पर एम्बिग्यूटी हो रही है। एम्बिग्यूटी का मतलब कि जिस चीज को आप पहले से गलत बता रहे थे आपने यहां आकर उस चीज को सही कर दिया। ठीक है, तो इस वजह से हम यहां पर हमारा ये इक्वल वाला सिंबल तो सिनेरियो काउंट नहीं होगा। ठीक है, तो ये भी नहीं बन रहा है यहाँ पर। अब अगर मैं इसको ठीक कर देता हूं कि P less than S जो है ये वाला ठीक है हमारा, P equal to S और P is greater than S ठीक हो गया, तो इसको मैंने गलत साबित कर दिया यहाँ पर। जब मैंने इसको गलत साबित कर दिया तो P equal to S भी गलत हुआ, लेकिन यहाँ मैं गलत कर रहा हूँ और यहाँ सही कर दे रहा हूँ, तो ये हमारा सिनेरियो कॉन्फ्लिक्ट कर रहा है। इसी सिनेरियो कॉन्फ्लिक्ट करने के चलते हम यहाँ पर आइदर और ना लगाकर क्या लगाते हैं, नाइदर नॉर। ठीक है, ये केस आप ध्यान रखना क्योंकि वैसे ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में हिट नहीं करेंगे, लेकिन अगर इन the case आपको अपनी नॉलेज के लिए अगर आपको समझना है तब उसका फैक्ट हमारा यही कहलाता है। ओके, सेकंड केस हमारा क्या बन सकता है उसको भी यहाँ पर बारीकी से समझ लो। तो पीछे वाले क्वेश्चन में हमारा क्या बनेगा, नाइदर नॉर। सेकंड केस की अगर मैं बारीकियों में बात करूं दोस्तों तो यहां से स्टेटमेंट के बीच में एक रिलेशन निकलेगा और साथ में मैं यहां पर आपको दो चीजें बताऊंगा। जैसे मैंने आपको बताया P is greater than और इक्वल्स टू Q और ग्रेटर देन और इक्वल्स टू R और ग्रेटर देन और इक्वल्स टू S, मैंने ये आपको यहां पर बता दिया। एक स्टेटमेंट हमारा ये है। कंक्लूजन वन और कंक्लूजन टू में मैंने लिख दिया कि P is equals to Q और P is greater than Q, ये दो चीजें मैंने यहाँ पर लिख दी। अब देखो P से आपको कहाँ तक जाना है, Q तक जाना है। P से अगर मैं Q जाता हूं तो मुझे अल्टीमेटली रिजल्ट क्या मिलता है, ग्रेटर इक्वल का। लेकिन ग्रेटर इक्वल का जब आपको यहाँ पर रिजल्ट मिल रहा है तो आप देखो कंक्लूजन वन में P बराबर Q लिखा है, इंडिविजुअली ये रॉन्ग हुआ, P greater than Q ये भी इंडिविजुअली रॉन्ग हो गया। अब दोनों रॉन्ग हो गए, ओके। तो अगर मैं इन दोनों को कंबाइंड फॉर्मेट में मर्ज कर दूं तो मेरा रिजल्ट क्या आएगा, P is greater than और इक्वल्स टू Q। तो कंबाइंड फॉर्मेट करने पर मुझे वही कंक्लूजन का सिंबल मिल जाता है जो हमारा ओरिजिनली स्टेटमेंट से वेरीफाई होकर आ रहा है। तो इस वजह से यहां पर हम आइदर और लगा देते हैं, ओके। अब यहां पर एक चीज और समझना, सेम इस क्वेश्चन की यहां पर मैं कॉपी लिखना चाहूंगा, P is greater than और equals to R, okay, R is less than Q मैंने लिख दिया, ओके, या ये स्टेटमेंट मैंने यहां पर दे दिया। या फिर सपोज करो आपने स्टेटमेंट यहां पर दे दिया P is less than और इक्वल्स टू Q केवल, ओके, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू R, ये आपने यहां पर स्टेटमेंट दे दिए। और यहां पर कंक्लूजन आपके दोनों सेम है कि P बराबर Q है और P is greater than और Q है, ओके। तो यहां पर ध्यान देना, P से Q के बीच में अगर हम जाएंगे तो यहां पर हमें अपोजिट सिंबल मिलता है, कोई भी रिलेशन नहीं निकल के आएगा इस वाले से, स्टेटमेंट से रिलेशन नहीं निकलेगा, रिलेशन नहीं निकलेगा, ठीक है। यहां पर देखो P से Q के बीच में रिलेशन आएगा, लेकिन रिलेशन में सिंबल क्या आएगा, लेसर देन और इक्वल्स टू। यहां पर क्या दिया है, ग्रेटर पहले इक्वल दिया है तो ये इंडिविजुअली गलत और ये वाला इंडिविजुअली गलत। क्या इन दोनों को मिलाने पर आपका रिलेशन बनता है? यहां पर भी इस केस में भी नहीं बनेगा और इस केस में भी नहीं बनेगा। दोनों स्टेटमेंट के केसेस में हमारे दोनों कंक्लूजन जो है वो इंडिविजुअली रॉन्ग तो है, लेकिन साथ में मिलकर कंक्लूजन जो स्टेटमेंट है उसकी नीड को फुलफिल नहीं कर रहे हैं, तो इस वजह से यहां पर हमारा नाइदर नॉर हो जाता है, ओके। I hope कि आपको ये दो केसेस और समझ में आए होंगे। आइए थोड़ी सी और डिटेल में यहाँ पर बात करते हैं। देखो मुझे आपको बताना है कि आप हर एक तरह से क्वेश्चंस को कर पाए। थर्ड क्वेश्चन में मैं यहाँ पर एक, जैसे मैंने एक कंक्लूजन लिखा है P is greater than Q, greater than और equals to Q, is greater than और equals to R is less than T is equals to P, ये हमारा स्टेटमेंट है। कंक्लूजन वन की अगर मैं बात करूं और कंक्लूजन टू की, तो देखो कंक्लूजन वन में हमारा क्या दिया है, Q is greater than S दिया हुआ है, ये दिया हुआ है। सेकंड आपको दिया है Q is less than और इक्वल्स टू S, ये दो आपको कंक्लूजन दिए हैं। देखो Q से S तक जाना है तो यहाँ पर S तो कहीं पर है नहीं, ओके। तो जब Q से S तक जाने का कोई तरीका है ही नहीं, S variable जब स्टेटमेंट पे मौजूद नहीं होता है तब ये इंडिविजुअली रॉन्ग, ये भी इंडिविजुअली रॉन्ग। अब हम देखेंगे क्या सब्जेक्ट और प्रेडिकेट हमारे सेम है। जी हाँ, आपका सब्जेक्ट, ये दोनों सिंबल यहाँ पर हमारे कॉमन आ रहा है, Q यहाँ पर है, Q यहाँ पर है, S यहाँ पर है, S यहाँ पर है, ये दोनों सेम है, तो दो कंडीशन फुलफिल हो गई। तीसरी अब देखो क्या इनके बीच में तीन सिंबल आते हैं, ग्रेटर देन, लेसर देन और इक्वल टू।
अगर ये तीन सिंबल आ रहे हैं तब आप यहाँ पर आइदर और लगाओगे। तो देखो Q is greater than S लिख दिया, अब इसको आप ओपन कर लो तो पहली बार में लेसर देन S होगा और Q is equal to S होगा। तो देखो बीच में तीनों सिंबल हमारे यहाँ पर आ गए, जब तीनों सिंबल आ गए तो यहाँ पर आप आइदर और आपका फॉलो हो जाएगा। ठीक है, अब जरा सा मैं सेम स्टेटमेंट रखूंगा लेकिन यहाँ पर मैं कंक्लूजन को चेंज कर दे रहा हूं। कंक्लूजन को मैंने यहाँ पर रख दिया Q is greater than और इक्वल्स टू S, दूसरे में मैंने रख दिया Q is less than और इक्वल्स टू S। S वाला वेरिएबल इस स्टेटमेंट पे नहीं है तो ये इंडिविजुअली अनफॉलो, ये भी इंडिविजुअली अनफॉलो हो गया। सब्जेक्ट प्रेडिकेट सेम है लेकिन तीन सिंबल क्या यहाँ पर आ रहे हैं। देखो आइदर और के लिए मैंने आपको बताया था ना कि किसी एक के साथ होना यहाँ पर जरूरी है, ऐसा केस आप ध्यान रखना, ग्रेटर लेसर इक्वल टू, तो यहाँ पर आप आइदर और लगा सकते हैं, ऐसी कुछ सिचुएशन बनेगी तब, या फिर आपका ग्रेटर इक्वल या केवल लेसर लिखा है तब आप आइदर और यहाँ पर लगा देना। लेकिन दोनों के साथ अगर आपका इक्वल लगा है, ओके, क्योंकि एक जगह आपकी इक्वल वाली कंडीशन जब ठीक होगी तो दूसरी जगह रॉन्ग हो जाएगी, ओके, तो आप यहाँ पर ठीक करके यहाँ पर गलत नहीं कर सकते। ये मैंने अभी आपको पीछे एक्सप्लेन करा है, तो यही चीज मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आइदर और के लिए आपके इंडिविजुअली जो कंक्लूजन है केवल वहां पर तीन ही सिंबल निकल कर आए, ग्रेटर का, लेसर का और इक्वल का। अगर ये तीन सिंबल निकल कर आ रहे हैं तो वहां पर आप बेहिचक आइदर और लगाकर आएंगे। ओके, ये हमारा तीसरा डाउट हुआ। एक हमारा और डाउट बनता है जिसको मैं यहाँ पर आपके सामने और डिस्कस करूंगा। ये क्या है कि यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये एक स्टूडेंट्स ने ईमेल के माध्यम से भेजा था, तो मैंने पहले इस क्वेश्चन को एनालाइज किया, उसके बाद मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ ये क्वेश्चन कि स्टेटमेंट अगर आपको दिया है कि A is greater than और equals to B is equals to C is less than D is equals to E is equals to F, ये हमें यहाँ पर स्टेटमेंट दिया हुआ है। ओके, अब स्टेटमेंट के बाद आपको कंक्लूजन दिए हुए हैं, दो कंक्लूजन। तो पहले कंक्लूजन में हमें यहाँ पर दिया हुआ है कि F is greater than और इक्वल्स टू बी, सेकेंड में दिया है F is less than C। Okay, अब यहाँ पर ध्यान देना, बहुत ध्यान देने की आपको जरूरत है कि F से B तक जाना है। अगर मैं F से B तक जाता हूं तो देखो इक्वल ग्रेटर यहाँ पर लेसर मिल गया, अपोजिट सिंबल मिल गए, तो यहाँ पर पहला आपका गलत हो गया। जब F से B नहीं जा सकता और F से C अगर मैं जाऊंगा तो आपको यहाँ पर पहले इक्वल मिलेगा, फिर ग्रेटर मिलेगा, फिर लेसर मिलेगा, तो ये अपोजिट सिंबल मिल रहे हैं, क्योंकि जब हम बैकवर्ड जाते हैं तो सिंबल्स का अपोजिट करते हैं, तो लेसर का अपोजिट ग्रेटर हो जाएगा, इस ग्रेटर का लेसर हो जाएगा, तब भी अपोजिट हो रहे हैं। ओके, तो यहां से ये वाली कंडीशन भी हमारी नहीं हो रही है। ओके, अब यहाँ पर देखो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट जो है वो हमारे सेम नहीं है। ओके, क्या आपने देखा यहाँ पर एफ एफ सेम है, बी और सी यहाँ पर अलग अलग है। ओके, तो आप कह दोगे यहाँ पर नाइदर नॉर लगता है। ओके, आपने यहाँ पर कह दिया नाइदर नॉर, लेकिन मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर भी एक स्पेशल केस लग रहा है। ये वैसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में नहीं आएंगे, लेकिन इन द केस अगर आपको ऐसी कोई सिचुएशन कभी फेस करनी पड़ गई कि आपका हाई लेवल एग्जाम्स में ऐसा क्वेश्चन आ गया, तब आप वहां पर क्या करेंगे? तो इसका रिजल्ट जो है वो नाइदर और नहीं आएगा। ओके, क्या आएगा वो मैं आपको बता रहा हूं। देखो बहुत ध्यान देना है, यहाँ पर बी और सी दोनों बराबर है। यहाँ पर क्या है, बी जो है वो सी के बराबर है, बी और सी दोनों बराबर है और ई और एफ दोनों बराबर है आपस में। ओके, ई और एफ बराबर है और बी और सी बराबर है। पहला कंक्लूजन मैं यहाँ पर लिखूंगा जो हमारा इंडिविजुअली रॉन्ग हुआ है, जिसमें लिखा है F is greater than और इक्वल्स टू बी। तो देखो जब बी और सी दोनों बराबर हैं तो इस बी को रिप्लेस करके सी लिख दो, यहाँ पर कोई फर्क नहीं पड़ता है ना, क्योंकि बी और सी तो हमारे इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग बराबर है। तो अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर F is greater than equals to C हो जाएगा यहाँ पर। ओके, और दूसरे वाले को आप ऐसा ही रखो, F is less than C। तो यहाँ पर देखा आपने सब्जेक्ट सब्जेक्ट प्रेडिकेट प्रेडिकेट दोनों सेम हो गए। सिंबल आपको क्या मिलता है, ग्रेटर देन, लेसर देन और इक्वल टू का। जब ये तीन सिंबल मुझे यहाँ पर मिल गए इंडिविजुअली, पहले वाले से आपको दो मिलेंगे, एक तो आपको ग्रेटर देन और इक्वल का मिल जाएगा और लास्ट वाले से आपको मिडल वाला मिल जाएगा। तो यहाँ से जब तीन सिंबल मिल गए तो हम क्या कह सकते हैं कि ये हमारा आइदर और बनाएगा। ये आपका स्पेशल केस है। ऐसे क्वेश्चंस मैं कह रहा हूं कि अभी तक प्रीवियस ईयर्स में नहीं आए हैं, लेकिन इन द केस अगर आते हैं तो आपको वहां पर ध्यान देना है। कभी भी कंक्लूजन को सॉल्व करें तो एक बार नजर मार लेना कि बी और सी या ई और एफ ऐसे वेरिएबल जो बार बार इक्वल के बहुत सारे साइन लगे हुए हैं स्टेटमेंट में, तभी आपको ऐसे केसेस का सामना करना पड़ेगा। अदरवाइज मैं आपको बता रहा हूं कि ये क्वेश्चंस जो है ये पैटर्न को हमारे नहीं बताते हैं। फाइन, ये एक्सेप्शंस हैं, कंप्लीटली एक्सेप्शंस हैं, इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ऐसे किसी क्वेश्चंस के बारे में नहीं बताया। लेकिन अगर आपका फिर भी कोई डाउट आता है तो आप जरूर हमारी ईमेल आईडी है वहां पर नोट डाउन करें दोस्तों। और मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप हमारी प्लेलिस्ट जो है यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं साथ में। और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। और हमारा ट्विटर हैंडल है at the rate M current affairs, इस पर आप ट्वीट कर सकते हैं। और साथ में हमारे फेसबुक पेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं जिसका एड्रेस है slash current affairs funda CAF. जो फेसबुक का ग्रुप है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहां से निकाल सकते हैं। So thank you friends, have a good day. अगर आपका कोई डाउट है तो आप जरूर अपना डाउट्स यहाँ पर पूछ सकते हैं साथ में। तो हमारा ईमेल आईडी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। ईमेल आईडी है current C U R R E N T A F F A I R S current affairs funda at the rate Gmail dot com. इस ईमेल आईडी पर आप अपने कंटेंट्स और अपने क्वेश्चंस भेज सकते हैं और आपके कंटेंट्स बहुत ऑथेंटिक होंगे तो जरूर हम उनको इस यूट्यूब चैनल पर पब्लिश करेंगे। So thank you friends, have a good day.